नमस्कार, tv1 India के खास प्रोग्राम खबर दिन भर में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं आज की दिन भर की खबरें। कर्नाटक के शिमोगा में बीती रात हुए एक विस्फोट में 8 लोगों की मौत हो गई। वहीं धमाके से भारी नुकसान की सूचना भी है। स्थानीय पुलिस के अनुसार धमाका एक ट्रक में लदे डायनामाइट के कारण हुआ। इस ट्रक में सवार सभी 6 लोगों की मौत हो गई, जबकि 2 अन्य लोगों की भी जान गई है। हालांकि अभी तक यह खुलासा नहीं हो सका है कि ट्रक में विस्फोटक कहां से आया। वहीं पुलिस ने अब तक कई शवों को बाहर निकाला है। पुलिस के मुताबिक यह धमाका शिमोगा शहर के करीब 5 किलोमीटर दूर हुआ। स्थानीय नागरिकों के अनुसार गुरुवार की रात 10:30 बजे के करीब उन्हें जोरदार धमाके की आवाज सुनाई दी, जिसके बाद पुलिस को सूचना दी गई। वहीं कर्नाटक के मुख्यमंत्री BS Yediyurappa ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। साथ ही जो लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के आदेश दिए हैं। बता दें कि 26 जनवरी से 4 दिन पहले हुए इस धमाके से पुलिस की सुरक्षा और निगरानी पर भी बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। सेना प्रमुख जनरल MM नरवाणे ने आज कहा कि जिस तरह भारत की प्रगति हो रही है और विश्व में हिंदुस्तान का कद बढ़ रहा है, उसी तरह सुरक्षा की चुनौतियां भी बढ़ रही हैं। सेना प्रमुख ने कहा कि सुरक्षा चुनौतियों का सामना करने के लिए भारत को तैयार रहना होगा। सेना प्रमुख ने कहा कि राजनीतिक वर्चस्व कायम रखने के लिए रक्षा निर्माण क्षमताओं में भी वृद्धि करनी होगी, क्योंकि दूसरे देशों के पास हथियारों की निर्भरता से संकट में समय में जोखिम बढ़ सकता है। Society of Indian Defence Manufacturing द्वारा आयोजित किए गए सेमिनार को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि हमारे प्रतिद्वंदियों के साथ सीमाओं को लेकर अनसुलझे मुद्दे हैं। पूर्व में हो चुके युद्ध के मद्देनजर हमें छद्म युद्ध तथा वामपंथी उग्रवाद जैसी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। मध्य प्रदेश के सागर जिले की एक अदालत ने एक मासूम बालिका के साथ सामूहिक बलात्कार के मामले में 2 आरोपियों को मृत्युदंड की सजा सुनाई है। मृत्युदंड पाने वाला पीड़िता का एक चाचा तो दूसरा चचेरा भाई है। सत्र न्यायालय के जज उमाशंकर अग्रवाल ने सुनवाई करते हुए रेप केस माना और सामूहिक बलात्कार एवं हत्या दोषी करार देते हुए पीड़िता के चाचा और चचेरे भाई के खिलाफ सख्त फैसला सुनाया। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि दोषियों द्वारा 12 साल से कम उम्र की अबोध बालिका के साथ बर्बरतापूर्ण रेप के बाद उसकी हत्या कर दी गई। अदालत ने कहा कि दोषियों पर बालिका के भरण पोषण का दायित्व था, लेकिन उन्होंने क्रूरतापूर्ण उसकी जान ले ली। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा आज यूपी के लखनऊ पहुंचे। बीजेपी अध्यक्ष यहां पार्टी के गतिविधियों का जायजा लेंगे। प्रदेश महामंत्री अश्विनी त्यागी ने बताया कि बीती रात राष्ट्रीय अध्यक्ष ने सरकार के मंत्रियों तथा पार्टी पदाधिकारियों के साथ बैठक करने के बाद कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार और प्रदेश योगी आदित्यनाथ नेतृत्व वाली सरकार द्वारा आपसी तालमेल से गांव, गरीब और किसान सहित सभी वर्गों की आर्थिक और सामाजिक खुशहाली की पटकथा लिखी गई है। नड्डा ने कहा कि राज्य सरकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अंत्योदय दर्शन को साकार कर रही है। लखनऊ पहुंचने पर मुख्यमंत्री ने बीजेपी अध्यक्ष की अगवानी की।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि अमेरिका की तरह भारत में भी झूठ और नफरत की राजनीति को नकारे जाने की जरूरत है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अखिलेश यादव ने ट्रंप सरकार का हवाला देते हुए कहा कि जिस तरह अमेरिका के नागरिकों ने राष्ट्रपति चुनाव में झूठ तथा नफरत की राजनीति को नकार दिया है, दुनिया के सामने एक उदाहरण पेश किया है, उसी तरह भारत में होना चाहिए। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि बीजेपी समाज में जहर घोल रही है। इस रंग बदलने वाली पार्टी से देश के किसान और नौजवान सभी दुखी हैं। अखिलेश ने बीजेपी सरकार पर झूठ और नफरत की राजनीति कर सत्ता हथियाने का आरोप लगाया और उसकी सियासत को खत्म करने का आह्वान किया। कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने आज दिल्ली में बैठक की, अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव को लेकर चर्चा की। पार्टी पदाधिकारियों ने कहा कि इस साल मई तक पार्टी को स्थायी अध्यक्ष मिल जाएगा। पदाधिकारियों ने कहा कि इस साल होने वाले विधानसभा चुनाव के बाद पार्टी का अध्यक्ष चुन लिया जाएगा। बता दें कि 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद त्याग दिया था। उसके बाद से ही सोनिया गांधी कांग्रेस पार्टी के अंतरिम अध्यक्ष हैं। फिलहाल कयास लगाए जा रहे हैं कि राहुल गांधी को दोबारा कांग्रेस अध्यक्ष की कमान सौंपी जा सकती है। हालांकि कई बार गांधी परिवार से अलग पार्टी अध्यक्ष बनाने की आवाज उठती रही है। भारत ने सुरक्षा परिषद में रचनात्मक भूमिका निभाने की तैयारियों का ऐलान कर दिया है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी टीएस मूर्ति ने सीरिया पर सुरक्षा परिषद की ब्रीफिंग में याद दिलाया कि अगस्त 2011 में 15 राष्ट्रों के यूएनएससी में भारत की अध्यक्षता में सीरियाई संघर्ष पर प्रस्ताव पारित हुआ था, लेकिन उन्हें लागू करने के संदर्भ में कोई प्रगति नहीं हुई। भारत ने सीरिया के गृह युद्ध में शामिल विदेशी सैनिकों के अन्यत्र स्थानांतरित करने पर भी चिंता जताई। भारत ने कहा कि ऐसी गतिविधियों और प्रस्तावों के लागू नहीं करने का फायदा आतंकी संगठन उठा रहे हैं, जिसे रोकना होगा। मध्य अफ्रीकी गणराज्य में संयुक्त राष्ट्र के शांति रक्षा मिशन के प्रमुख ने चेतावनी दी है कि विद्रोहियों के हमलों के कारण शांति बहाल करने में के प्रयासों में झटका लग सकता है। मिशन प्रमुख ने नागरिकों की सुरक्षा के लिए संयुक्त राष्ट्र शांति रक्षकों की संख्या बढ़ाने तथा मानवीय सहायता की आपूर्ति सुनिश्चित करने का भी आह्वान किया। मानकेउर नादियायु ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कहा कि विद्रोहियों के नए गठबंधन coalition of patriot for change ने सरकार द्वारा राजनीति के किसी भी तरह की प्रदर्शन अधिकारी हो या फिर सुरक्षा बलों के सदस्य उनके खिलाफ हमले शुरू कर दिए हैं, जो चिंताजनक हैं। महाराष्ट्र के सतारा जिले की स्थानीय अदालत ने टोल हस्तांतरण आंदोलन में आरोपी छत्रपति उदयनराजे भोसले और अन्य 11 लोगों को आज मुकदमे से बरी कर दिया। यह मामला 5 अक्टूबर 2017 का है, जब सतारा जिले के आनेवाड़ी टोल नाका को वसूली मुक्त करने के लिए तत्कालीन सांसद उदयनराजे भोसले ने आंदोलन किया था। पुलिस ने उन पर मुकदमा दर्ज किया था, जिसमें आज अदालत ने उन्हें बरी कर दिया।
नवी मुंबई पुलिस ने 3 अलग अलग मामलों में 3 गिरोहों के कुल 12 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। फाइनेंस कंपनी से 52 लाख के होम लोन की धोखाधड़ी से जुड़ा है। इस मामले में वाशी पुलिस ने श्रीधर नरोला, सत्येन पाड्याल, हितेश उर्फ संजय सावंत, पवन सिन्हा उर्फ अजय शेट्टी को गिरफ्तार किया है। वहीं दूसरा मामला प्रोजेक्ट माइनिंग इंटरप्राइजेस कंपनी के जरिए जयपोमाइट नामक कीमती खनिज बेचने के नाम पर फर्जीवाड़े से जुड़ा है। मामले में जितेंद्र राज पुरोहित, विशाल शिवाजी दलवी, फजल अहमद सैयद और नाइजीरियन निगवे इमिटे कोलिस उर्फ जॉन समेत 4 को गिरफ्तार किया गया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में परिमंडल के डीसीपी सुरेश मेंगड़े ने बताया कि सभी आरोपियों को 25 जनवरी तक रिमांड मिली है और अन्य आरोपियों की तलाश जारी है। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। फिर मिलते हैं आपको नई खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत।
लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 India को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।